शराब प्रेमियों ने इतनी शराब पी कि शराब का सारा स्टॉक ही खत्म कर दिया। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं देश की राजधानी दिल्ली की, जहाँ दुकान की अलमारियाँ खाली हैं। दिल्ली में लोग अपनी पसंद की शराब पाने के लिए संघर्ष कर रहे हैं। 16 नवंबर से नई शराब नीति लागू होने के कारण सभी निजी शराब की दुकानें 1 अक्टूबर से 16 नवंबर तक बंद रहेंगी, जिससे दिल्ली में शराब का संकट पैदा हो गया। सरकार की नई आबकारी नीति के तहत बत्तीस क्षेत्रों में सबसे अधिक बोली लगाने वालों को खुदरा शराब बिक्री लाइसेंस पहले ही आवंटित किए जा चुके हैं, जिनमें से प्रत्येक में लगभग 10 वार्ड और 27 शराब विक्रेता हैं। वर्तमान में दिल्ली में आठ सौ उनचास शराब की दुकानें हैं, जिनमें से दो सौ छिहत्तर निजी तौर पर चलती हैं। बाकी का संचालन दिल्ली सरकार की एजेंसियां करती हैं। दिल्ली सरकार ने इस साल जुलाई में अपनी नई शराब नीति सार्वजनिक की, जो शहर में शराब की दुकानों के समान वितरण के लिए पिच करती हैं, जिसमें प्रत्येक नगरपालिका वार्ड में कम से कम दो वातानुकूलित दुकानें, पाँच सुपर प्रीमियम स्टोर और दस स्टोर शामिल हैं। नीति ने स्पष्ट किया कि सरकार अपने उपक्रमों के माध्यम से शराब बेचने के कारोबार से बाहर हो जाएगी। सरकार ने नई नीति के तहत खुदरा विक्रेताओं की स्थापना के लिए बोलियां आमंत्रित करने वाले सिंडिकेट के गठन को रोकने के लिए और ब्रांड को प्रभावित करने के लिए निविदाएं जारी की थी। पुरानी नीति के विपरीत, जिसमें लाइसेंस धारक को एमआरपी पर कोई छूट देने की अनुमति नहीं है। इन मामलों पर निर्णय लेने के लिए नई नीति लाइसेंस धारक पर छोड़ दी गई। दिल्ली के 106 नगर निगम वार्डों के लिए एक बुरी खबर है, जिसमें नवंबर तक कोई शराब की दुकान नहीं खुलेगी। शहर में करीब 80 वार्ड ऐसे हैं जहां बिना शराब का ठेका है। 26 वार्डों में वर्तमान में केवल निजी स्वामित्व वाली शराब की दुकानें हैं, जो 1 अक्टूबर से बंद हो जाएंगी। एक्साइज विभाग का मानना है कि स्टॉक मेंटेन करना सबसे ज़रूरी है। अगर शराब की कमी पड़ गई तो दुकानों पर शराब मिलेगी ही नहीं। इसलिए विभाग कोशिश कर रहा है किसी भी कीमत में होलसेलर के पास शराब के स्टॉक में कमी न रहे।